तो दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप? आज है 26 जनवरी 2022 और आप सबको गणतंत्र दिवस की बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं। आज हम बात करेंगे कि अगर मुर्गी बीमार हो जाती है, उसका पोटा जाम हो जाता है, तो कितने तरीके हैं मुर्गी को ठीक करने के। तो वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो सबसे पहला तरीका है कि अगर मुर्गी का पोटा जाम हो गया है, एक जगह बैठी हुई है, तो आप कोशिश ये करें कि उसको थोड़ा सा दौड़ा लें। वो चलेगी घूमेगी तो उसका डाइजेस्ट सिस्टम ठीक होगा और उसके पेट में जो भी खाया है वह हज़म होगा। और अगर मान लीजिए कि इससे भी ठीक नहीं होता है तो दूसरा तरीका है कि एक कैप्सूल बनाइए गुड़ का, पुराने गुड़ का कैप्सूल बनाएं। भजिया पकोड़े में जो मीठा सोडा इस्तेमाल करते हैं वो कैप्सूल के अंदर मीठा सोडा डालिएगा और मुर्गी को पकड़ेंगे और गोद में बिठाल के मुंह खोलेंगे और खड़ा गुड़ का कैप्सूल जिसमें मीठा सोडा भरा है उसको चोंच के अंदर डालेंगे और अपने हाथ की सबसे बारीक वाली उंगली से हल्का सा धक्का देंगे और ऊपर से दो पाँच बूंद पानी पिलाएंगे तो गुड़ का कैप्सूल मीठा सोडा वाला उसके पेट में जाएगा और जो पोटा जाम हुआ है, हज़म नहीं हो रहा है, मुर्गी को हज़म करने में मदद मिलेगी और मुर्गी ठीक हो जाएगी। अब बात कर लेते हैं दूसरा तरीका क्या है। दूसरा तरीका यह है कि आप जो मोटरसाइकिल में टंकी से कार्बोरेटर में पेट्रोल जाता है, ऐसा रबर का पाइप लीजिएगा, इसकी लंबाई आठ इंच रहेगी और एक वेटनरी वाले जो इस्तेमाल करते हैं डॉक्टर साहब, वो बड़ी वाली सीरिंज लीजिएगा जो गाय भैंस को इंजेक्शन लगाने में यूज़ होती है, यह सीरिंज लीजिएगा और मुर्गी के पेट में रबर का पाइप डाल के और सीरिंज से पानी भर के मुर्गी को उल्टा लटकाइए। उल्टा लटकाने के बाद हल्का हल्का उसके पोटे को दबाएंगे तो पानी के साथ वापस जो भी उसके पेट में है वह बाहर आ जाएगा। जैसा आप स्क्रीन पे देख रहे हैं कि इस मुर्गी ने हरा चारा भी खाया है, तुअर के पत्ते हैं और मक्का है और गेहूं है, और जो आप स्क्रीन पे सफ़ेद कलर के देख रहे हैं यह अंडे के छिलके हैं। मुर्गियों में कैल्शियम की कमी को दूर करने के लिए अंडे के छिलके जो पीस के देते हैं, ऐसा मुर्गी ने यह भी खाया है। अच्छा, दूसरी चीज़ मैं आपको ये बता देता हूँ कि जो छिलके होते हैं, ये हम अंडा खाते हैं और अंडे के छिलके कहीं फेंक देते हैं तो मुर्गियां इनको खा लेती हैं, इस कारण से ऐसा इस मुर्गी को हुआ है। तो आप स्क्रीन पे देखिए कि पोटा हल्का हल्का दबा के और इसको उल्टा लटका के मुंह में पानी भर के पलटी कराया जा रहा है और जो भी मटेरियल उसने खाया है, तुअर के पत्ते, हरा चारा, अंडे के छिलके, गेहूं और मक्का, ये सारा निकलते जा रहा है। अब बात कर लेते हैं कि पोटा जाम होने में तीसरा तरीका क्या है। तो तीसरे तरीके का बहुत ही बेहतरीन वीडियो है, ऊपर आई बटन पे ये देख लीजिएगा। murgi ka pota जाम होने पर मुर्गी के पोटे को काट के पोटे के अंदर सारा मटेरियल निकाल के और फिर से पोटा सुई धागे से कैसे सिला जाता है, ऊपर वीडियो है, ये देख सकते हैं। तो रबर का पाइप डाल के मुर्गी को पलटी करा के उसके पोटे के अंदर जितना आइटम था सारा आइटम निकल जाने के बाद दूसरे दिन उस मुर्गी की कंडीशन क्या है, मैंने राधे श्याम जी जो कि महाराष्ट्र से हैं उनको दूसरे दिन फ़ोन किया कि आप बताएं मुर्गी की क्या कंडीशन है, आप भी सुनिएगा।
हैं राधे श्याम जी,
बस बड़े हैं, खेत में आ गए इधर चक्कर मारने में।
कल जो मुर्गी को पाइप डाल के पोटा साफ किए थे वह स्वस्थ है?
हाँ हाँ, अभी भी ध्यान उसको दवा गोली सवेरे।
हाँ, बढ़िया मस्त है, कोई दिक्कत
नहीं नहीं, अभी तो कोई दिक्कत नहीं, एक नंबर है, चर्री खा रही पी, पी थोड़ा सा।
चलो चलो चलो, वही पूछ रहा था कोई तकलीफ तो नहीं हुई।
नहीं नहीं, अभी कुछ नहीं।
चलो ठीक है ना, ठीक है, ठीक।
हाँ। हाँ ठीक है सर फिर।
तो अभी आपने आवाज़ सुनी, यह राधे श्याम जी महाराष्ट्र से हैं और ये बहुत पुराने सब्सक्राइबर हैं। विषम परिस्थिति में मुझे फ़ोन करते हैं और जो मैं तरीका इनको बताता हूं यह अपनी मुर्गियों पर आजमाते हैं और अपनी मुर्गियों को ठीक कर लेते हैं। अगर आप भी ऐसी परिस्थिति आपके फार्म पर होती है, आपकी मुर्गियों को होती है, तो आप अगर तजुर्बेकार हैं तो खुद कर पाएंगे, अन्यथा आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से परामर्श करके अपनी मुर्गियों को ठीक करने की कोशिश करें। तो आज के वीडियो में हमने चार तरीके सीखे कि पोटा जाम होने पर क्या-क्या किया जाता है। पहला तरीका है मुर्गी को दौड़ाएंगे, थोड़ा बहुत पोटा जाम होगा, वो हज़म करेगी और ठीक हो जाएगी। दूसरा तरीका है कि पुराने गुड़ का कैप्सूल बनाएं, उस कैप्सूल के अंदर मीठा सोडा भर के और मुर्गी को खिलाएंगे, उसको हज़म करने में मदद मिलेगी। तीसरा तरीका आपकी स्क्रीन पे है, रबर का पाइप डाल के और वेटनरी वाले बड़े वाला जो सीरिंज आता है उससे पानी भर के मुर्गी को पलटा के और पलटी कराएं, उसके पोटे को धीरे धीरे दबाएं, जो भी उसने खाया है सारा मटेरियल बाहर आ जाएगा। और चौथा तरीका मैंने पहले भी वीडियो बना चुका है, ऊपर आई बटन पे ये वीडियो देख लें, एंड स्क्रीन पे भी दे दे रहा हूँ कि पोटा जाम होने पे murgi ka pota काट के पोटे के अंदर का सारा मटेरियल बाहर करने के बाद सुई धागे से पोटे को कैसे सिला जाता है। तो murgi ka pota जाम होने पर हमने चार तरीके पर चर्चा की। पहला फ्री है, दौड़ा लीजिए तो मुर्गी ठीक हो जाएगी। दूसरा तरीका है कि आपको मीठे सोडे का कैप्सूल बना के खिलाना है। उससे और लागत का है कि आपको पाइप लेना है छोटा वाला, और सीरीज़ ख़रीदना है और जैसा स्क्रीन पे देख रहे हैं ऐसा आपको पलटी कराना है और murgi ka pota खाली करना है। और चौथा तरीका मैंने आपको बता चुका है, पहले भी आपने वीडियो में देख चुका होगा, पोटा काट के सिलने वाला। तो इस तरीके से ट्रीटमेंट करके आप अपनी मुर्गियों को ठीक कर सकते हैं। फार्मिंग में कई बार हमें रिस्क उठाना पड़ता है। रिस्क उठाना किसको बोलेंगे कि अगर कोई मुर्गी बीमार है, पोटा ही जाम हो गया, जैसे अभी स्क्रीन पे देख रहे हैं कि पोटे को खाली कैसे किया जा रहा है, ऐसी कंडीशन में अगर हम यह इलाज नहीं करते हैं तो क्या होगा, मुर्गी मरेगी। तो भैया आज भी मुर्गी मर रही है, बस भी मर रही है, तो चार तरीके में से आप सबसे पहले जो मैंने आपको बताया वो दूसरा, तीसरा, चौथा, जो भी आपको आसानी से आता हो वह तरीका अपना कर आप अपनी मुर्गी को मरने से बचाने की कोशिश करें। फार्मर की अंत तक कोशिश रहती है कि एक भी मुर्गी मरे ना, मगर कुछ फार्मर लापरवाही करके या उन तरीकों को अप्लाई नहीं करते हैं जो बताया जाता है, तो लापरवाही के कारण भी हिंदुस्तान में बहुत सारी मुर्गियों की मौतें होती हैं। और हमने ज़्यादातर ये देखा है कि जो वैक्सीन नहीं करते हैं कि हमारे यहाँ तो मिलता ही नहीं, हमारे यहाँ है ही नहीं, हमारे यहाँ तो वेटनरी शॉप है ही नहीं, दवाएँ नहीं मिलती, तो उन लोगों के साथ ज़्यादा तकलीफ़ होती है। तो दोस्तों यह था आज का वीडियो। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाकर ऑल में कर लें। इससे होगा ये कि जब भी मैं इस चैनल पर नया वीडियो अपलोड करूंगा उसकी जानकारी, नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। अगली मुलाकात फिर किसी नए टॉपिक को लेकर बहुत जल्द होगी। तब तक के लिए नमस्कार, आदाब, जय हिंद।